हेलो और वल्कम तो माई चैनल आज मैं बनाने जा रही हूँ जैन मटर पनीर मॉनिको स्लाइडर्स उसकी डीटेल्ड रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मिल जाएगी सो हमें मटर पनीर मॉनिको स्लाइडर्स बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए पनीर पनीर को हमें ठीक से ग्रेट कर लेना है उसके बाद हम उसमें बॉइल किये हुए और मैश किये हुए मटर डालेंगे बॉइल और मैश करके हमें उसमें डालना है मटर उसके बाद हम उसमें मिक्स करेंगे चीज चीज आप ज़रूर डालेंगे बहुत ही टेस्टी लगता है चीज डालने के बाद हम उसमें एड करेंगे धनिया डालने के बाद हम सॉल्ट एड करेंगे और फिर उसे हमें प्रॉपरली से मिक्स कर लेना है यह मैंने यहां पर उसको मिक्स कर लिया है मिक्स करने के बाद मैंने यहां पर एक बोर्ड में मौनेको बिस्किट को ऐसे प्लेस कर दिया है यहां पर सारे ही मौनेको बिस्किट को ऐसे प्लेस करने के बाद हमने जो मिक्षिर बनाया था मतर पनीर और चीज धनिया डालके उसको हमें बॉल्स बना लेना है बॉल्स बनाने के बाद उससे हलका सब प्रेस कर लेना है जैसे मैंने आपे वीडियो में बताया है वैसे ऐसे ही मैं सारे ही मटर पनीर के जो बॉल्स है वो मैं बना लूँगी यहाँ पे मेरे सारे ही मटर पनीर वाले बॉल्स बन गए है उसके बाद मैं एक के बाद एक बिस्कित में बिस्कित के उपर रख दूँगी और दूसरा बिस्कित उसके उपर कवर कर दूँगी सैंडविच के जैसे हमें कर लेना है और यह जब सारे यह पंज है उसके बाद मैंने आप एक ग्रीन चटने ली हुई है तो हमें जो साइड से उसे ग्रीन चटनी के साथ कोट कर लेना है ग्रीन चटनी से प्रॉपरली कोट हो जाए उसके बाद मैंने आप पनीर लिया है आप पनीर की जगह पे चीज भी यूज़ कर सकते हो तो उसके बाद चटनी के कोट करने के बाद मैंने आप पनीर से भी कोट क कर लिया है ऐसे ही में सारे ही बिस्किट्स में कर लूँगी और यह टेस्ट में बहुत ही अमेजिंग लगता है बहुत टेस्टी लगता है और इसको आपको जैन ना बनाना हो तो आप इसमें अनियंस भी एड़ कर सकते हूँ ऐसे ही मैंने यहां पे सारे ही बिस्किट्स रेडी कर लिया है तो यह रेसिपी आप ट्राय कर लिए और मुझे कामेंट्स में बताइए कैसा लगा थैंक यू बाई